तो हलो में डियर फ्रेंट्स, वेलकम टूर चैनल एवी दिफेंस का एरिया इस वीडियो में आम लोग बात करने वाले हैं इंपोर्टेंट डाकुमेंट्स की जो की आपको जो है इंडियान एर फोर्स की जो आइनिंग में चाहिए होंगे और फ्रेंस ध्यान दिजिएगा यह जो डाकुमेंट है वो आपको बहुत ही इंपोर्टेंट है और उसको बनवाना बहुत ही जरूरी है क्योंकि फ्रेंस जब आप जॉइनिंग में जाएंगे वहाँ तो आपको इन जो डाकुमेंट्स हैं उनकी नीड होगी इस टाइम लागडाउन है इसलिए आपने सोचा कि पहले ही बता दिया जाए कि जो डाकुमेंट आपको अगर आपके पास है नहीं तो आपके पास पूरा टाइम है आप धीरे धीरे उन्हें बनवा सकते हैं जो यानिंग के रिलेटर फ्रेंट्स मैं बदा दूँ अभी तो कोई फिक्स है नहीं लेकिन फ्रेंट्स हो सकता है जब तक कोई आप फिसियल यूज नहाए हम जुलाई फॉस्ट वीक ही मान के चलेंगे आप लोग को डाकुमेंट्स जरूर से जरूर बनवा लेने चाहिए यादि इन में से कोई भी डाकुमेंट्स नहोतो नहीं तो फ्रेंट्स आपको बाद में फिर दिक्कत हो जागी जब इन डाकुमेंट्स की आपको नीड होगी तो आप लोग को सभी डाकुमेंट्स बनव बताने वाले हैं, तो friends हमारा जो पहला जो डाकुमेंट है वह है पहनकार्ड लेग लिगेनदेगा friends पहला डाकुमेंट है आपका पहनकार्ड पर्मानेंटिक आउटर डंबर फ्रेंट fills अगर आप लोगों के पास पहनकार्ड नहीं है तो आप लोग बनवा लिजीए कहीं भी जन सेवाक केंदर से आप लोग बनवा सकते हैं और डिये फ्रेंट जो वो भाई पोस्ट आता है और एक प्रोक स सेवंड डेज में पहले तो आया ता था लेगिन इस टाइम क्या प्रोसेस है इसले फ्रेंस आप लोग पहले ही पहले ही पहन कार्ड अगर आपके पास नो हो तो बनवा लिएगा यह बहुत ही important document है और फ्रेंस आपको चाहिए ही होगा अब आते हैं हम लोग अपने second document को उपर और आपका second document है आधार कार्ड जिया फ्रेंस आधार कार्ड तो आप सभी के पास होगा लेकि फ्रेंस होता यह है कि आपके name में या father's name में जो है आधार कार्ड पर जो लिखा हुआ है उस पर जो लिखा हुआ है उसमें कुछ mistake होता है तो फ्रेंस उसको आप लोग सही करा लिजिये फ्रेंस जैसा कि आपकी 10th के मार सीट पर लिखा हुआ है सेम वैसे ही आप लोग अपने आधार कार्ड पर correction करा लिजिये अगर कुछ दिक्कत है तो अगर कुछ गलत है तो जो फ्रेंस कोई भी tension वाली बात नहीं है आधार कार जिसमें दिये हुए है ज्वाइनिंग के related जितने भी instructions है तो फ्रेंस आपको उसकी पीडियाप चाहिए तो इसी वीडियो के description में मैंने अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रखा है आप लोग लिंक पर क्लिक करके टेलीग्राम पर जुड़ जाईए फ्रेंस वहां हमने जो है joining instructions के जो PDF प्रोवाइड की है तो वहांसे आप लिभास जो PDF है दानलोट कर सकते हैं जैसे आपको पाथा चलियाएगा कि joining instructions है उनमें कौन कौन से instructions दिए गए हैं और friends वो instructions आपके लिए बहुत ही important है तो my dear friends हम लोग आते हैं हमने तीसरे document के उपर जो की आपको चाहिए होगा friends तीसरा document है आपका bank account जी हाँ आपको bank account चाहिए होगा with ATM का तो आप लोग bank account जो है open करा सकते हैं friends हम लोग आब आते हैं आपके चौथे document के उपर तो friends आपको जो चौथा document है वो चाहिए होगा आपके 10th और 12th की mark sheet जी हाँ friends आपको 10th और 12th की जो mark sheet है वो चाहिए होगी और friends अगर आप लोग का passing certificate जो है आपके results से अलग मनता है जैसे भी CVC board वाले बंदे हैं तो उनको passing certificate भी अपना ले जाना है और friends जो UP board आदी वाले बंदे हैं उनकी जो passing certificate है वो mark sheet के पीछे ही होती है इसलिए आपको अलग से कोई passing certificate जी सुन नहीं होता है तो dear friends आपको जो है passing certificate भी ले जाना है और friends अब हमारा जो अगला डाकुमेंट है वो है आपका कोई भी अगर additional qualification हो जैसे कि friends आपने पॉल टेगनी किया हो, ITI किया हो, BT किया हो, graduation किया हो अगर उसके result है आपके पास उसके जो document है आपके पास तो आपको उस document को जो है ले जाना है और friends आपको NCC के जो original certificates है उनको जरूर ले जाना है अगर आपने NCC का जो है fill up किया होगा है NCC तो आपको NCC के जो original document है उनको जरूर ले जाना है तो डिये फ्रेंड अब हम लोग बात करते हैं अगले डाकुमेंट के उपर और अगला डाकुमेंट आपके हैं फोटोग्राप्स याँ प्रेंड आपके पास्पोर्ट साइज जो फोटोग्राप है वो चाहिए होंगे आप लोग पूशते हैं कि कितने फोटो ले जाए हम तो वो फ्रेंटस देखिए आपको लिखा हुआ है 17 फोटोग्राप्स देखिए आप लोग जीदा जितने ज्यादा फोटोग्राप्स ले जाएंगे उतना ही आपके लिए जो है वेनिफिसियल रहेगा रिजन यहां फ्रेंट्स के अगर कोई फोटो कहीं खराब हो जाता है यहां फ्रेंट्स कहीं गलत जगा आप चिपका देते हैं उसको तो फ्रेंट्स इससे यह होगा कि अगर एक्स्ट्रा फोटोग्राप्स आपके पास होगे तो आपको कोई टेंशन नहीं होगी अगर कई कोई photographs खराब हो जाते हैं तो एंडिया फ्रेंस जो अगला डाकुमेंट है आपका वो आपके parents के joint photograph चहींगे यहां फ्रेंस parents में केवल आपके मम्मी और पापा का photo रहेगा नखी आप लोग का आप लोग उसमें नहीं रहेंगे तो friends आप लोग joint photograph बनवा लेजएगा अगर उसकी quantity की बात रही तो मैं तो कहूंगा यार कि आप लोग minimum 20 photograph ज़रू बनवा लेजएगा आपके लिए ही important जो है और रहेगा अगले आपके दो डाकुमेंट और हैं जो आपको चाहिए होंगे उनमें से एक है आपका character certificate आपको स्कूल से बनवाना है जिस स्कूल में आप पढ़ते थे नहीं तो friends आप जो है अगर गाउं में रहते हैं तो गाउं के प्रधान जो है उनसे भी आप बनवा सकते हैं अगला जो आपका डाकुमेंट है वो है P5 form है जो कि friends आपको इंडियन एर्फोस की साइट पर मिल जाएगा और friends जब आपकी PSL आ तो मैं friends बताऊंगा कि उस form को आपको कैसे download करना है और कैसे fill up करना है तो यह कुछ डाकुमेंट है जो आपको बहुत ही important है आपको बनवा लेना आपकी ऐसी notification ऐसी वीडियो आपको मिलती रहें so my dear friends thank you for watching my video thanks a lot my dear friends